Hello 6th class, today we will start to read chapter number 8 rural livelihood। ठीक है, तो हम इसमें बात करेंगे कि जो रूरल पीपल्स हैं, जो विलेज के पीपल्स हैं, वो कैसे अपना अर्निंग जो है वो करते हैं, कैसे कैसे काम विलेज में किए जाते हैं। तो जो एक विलेज की पिक्चर दिखाई गई है, इसमें डिफरेंट पीपल जो है डिफरेंट काम करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो वो कैसे अपना जीवन गुजारते हैं, अपनी नीड्स कैसे पूरी करते हैं, इस चैप्टर में हम आपको बताएंगे। ठीक है, जहाँ पर एक कलपट्टू विलेज की स्टोरी ली गई है, कलपट्टू विलेज। ठीक है, Kalpattu is a village that's close to the sea coast in Tamil Nadu. Kalpattu village जो है वो तमिलनाडु की सी कोस्ट के बिल्कुल पास है। तो जहाँ पर people here do many kinds of work, जहाँ पर लोग बहुत से काम करते हैं, जैसे है बास्केट मेकिंग है, यूटेंसिल्स है, पोट्स हैं, ब्रिक्स हैं, तो बुल कार्ट जो है वो बनाते हैं जहाँ पर लोग। There are many people who provide service such as blacksmith. कुछ लोग जो वहाँ पर काम करते हैं एज ए ब्लैक स्मिथ काम करते हैं, नर्सिस हैं, टीचर्स हैं, वॉशरमैन हैं, वीवर्स हैं, बार्बर्स हैं, साइकिल रिपेयर करते हैं, मैकेनिक्स हैं वहाँ पर। तो ऐसे लोग जो हैं डिफरेंट वर्क करते हैं। इसके अलावा वहाँ पर शॉपकीपर्स हैं, ट्रेडर्स हैं। शॉपकीपर्स आपको पता है जो दुकानदार होते हैं, ट्रेडर्स जो लोग व्यापार करते हैं, जो ट्रेड करते हैं, जो चीज़ें सेल करते हैं। ठीक है, और वहाँ पर स्ट्रीट कहते हैं in the main street which looks like a bazaar. वहाँ पर एक मेन स्ट्रीट है जो बाज़ार जैसे नज़र आती है। ठीक है, तो आगे हम बात करते हैं कि वहाँ पर वैरायटी ऑफ शॉप्स मिलती हैं उस बाज़ार में। शॉप्स हैं, ग्रॉसरी शॉप्स हैं, बार्बर शॉप्स हैं, क्लॉथ शॉप है, टेलर शॉप है, तो फर्टिलाइज़र, सीड शॉप्स, सारी चीज़ें दुकानें जो हैं वहाँ पर मिलती हैं। ये किसके बारे में बात कर रहे हैं? कलपट्टू विलेज के बारे में बात कर रहे हैं। तो जहाँ पर बात करेंगे the village is surrounded by low hills. जो विलेज है वो लो हिल्स से घिरा हुआ है, आसपास उसके छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं। तो वहाँ की मेन क्रॉप पैडी है। पैडी क्या है वहाँ की मेन क्रॉप है। तो there are some coconut groves around. वहाँ पर कुछ कोकोनट के ट्रीज़ हैं आसपास विलेज के। Cotton, sugar cane and plantation are also grown. वहाँ पर शुगर है, कॉटन की प्लांटेशन भी की जाती है। ठीक है, तो आगे हम डिफरेंट पर्सन्स की, वहाँ के जो पर्सन्स जो वहाँ पर रह रहे हैं उनकी स्टोरी से हम ये आपको बताएंगे कि वहाँ पर लैंडलेस लेबर कौन से हैं, स्मॉल फार्मर्स कौन से हैं और बिग फार्मर कौन से हैं। तुलसी वहाँ पर एक लैंडलेस लेबरर है, तो उसकी कहानी जहाँ पर बता रहे हैं कि All of us here work on Ramalingam's land. वो सारे तुलसी जो है वहाँ पर सारे लोग रामलिंगम्स की लैंड पर ही काम करते हैं। जो रामलिंगम है उसकी 20 एकड़ लैंड है, 20 एकड़ लैंड है उस विलेज में। तो रामलिंगम जो है वो बिग लैंड ओनर है वहाँ पर, बिग फार्मर है, ठीक है। उसकी 20 एकड़ लैंड है और वहाँ पर लोग पैडी ग्रो करते हैं, जिसको धान कहते हैं हिंदी में, वो ग्रो करते हैं उसके खेतों में जाके। जहाँ पर तुलसी अपनी स्टोरी बताती है कि I was married, तो कहती मैं मैरिड हूँ और वहाँ पर रामलिंगम के खेतों में पैडी का काम करती हूँ, पैडी बोती हूँ, पैडी यानी धान की खेती करती है वो। और काम करने का टाइम देखो उसका कितना है, काम कितने 8:30 से लेकर कहती 4:30 PM तक वहाँ पर वो रामलिंगम के खेतों में काम करती है, ठीक है। तो जहाँ पर तुलसी अपनी स्टोरी बताती है, कहती when I was young I could do this work with no difficulty. जब कहती वो जवान थी, नौजवान थी, अच्छी सेहत थी उसकी, तो वो बिना मुश्किल से ही वहाँ के रामलिंगम के खेतों में काफ़ी समय तक काम करती रहती थी। लेकिन अब जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती जा रही है, अब उसको बहुत सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो रामलिंगम के खेतों में काम नहीं कर पा रही है, उसके फीट में पेन रहता है, उसके पाँव में पेन रहता है। तो Ramalingam pays ₹40 per day. Ramalingam उसको सारा दिन काम करती है, वो 8:30 से लेकर शाम तक 4:30 तक काम करती है रामलिंगम के खेतों में। लेकिन रामलिंगम उसको कितनी पे करता है, 40 रुपीज़ पे करता है। This is a little less than what labourers get in my home village, but I come here because I can depend on him to call me whenever there is a work. अब तुलसी कहती ये बहुत कम है जो मुझे पे करता है, ये बहुत कम है, लेकिन मेरी मजबूरी ये है कि मुझे उसके खेतों में काम करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि रामलिंगम के खेतों में वो शुरू से काम करती है और जब भी रामलिंगम को ज़रूरत पड़ती है तो वह उसको बुला लेता है और समय पर उसको पे करता रहता है, जिससे उसके घर का थोड़ा थोड़ा सा गुजारा होता रहता है। अब वो अपने हस्बैंड के बारे में बताती है कि उसका हस्बैंड जो है वो लेबरर है, तो लेबरर एज ए लेबरर काम करता है, रामलिंगम के खेतों में स्प्रे, पेस्टिसाइड्स को स्प्रे करने का काम करता है, ठीक है। तो वो बताती है कि कभी कभी हम लोग बाहर भी काम कर लेते हैं, जब भी हमारे पास टाइम होता है तो हम वर्क आउटसाइड, तो बाहर भी काम कर लेते हैं। तो क्योंकि उनका गुजारा नहीं होता, उनके घर का गुजारा नहीं होता उतने पैसों में, तो इसलिए उनको बाहर भी काम करना पड़ता है, जहाँ नियर बाई टाउन्स में भी उनको काम करना पड़ता है, जहाँ लागे साथ साथ में जो भी काम मिलता है वो करते रहते हैं।
फिर वो क्या कहती है कि I cook food for my, अब फैमिली में कैसे काम करती है, वो अपना घर भी संभालती है, बाहर काम करने के लिए भी जाती है रामलिंगम के खेतों में। इसके अलावा वो और भी कहीं काम मिलता है तो वो भी वो करते हैं। तो इस तरह से वो पैसा कमाते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं। तो आपको पता चलता है कि कैसे घर को चलाने के लिए कितना पैसा ज़रूरी है और पैसा कमाने के लिए कितने एफर्ट करने पड़ते हैं, पेरेंट्स को कितनी मेहनत करनी पड़ती है। ठीक है, दूसरे विलेज लाइफ के बारे में बता रहे हैं कि विलेज में लोग कैसे पैसा अर्न करते हैं। I cook, अब वो घर की बात करती, कहते मैं उठती हूँ और अपने फैमिली के लिए खाना बनाती हूँ। फिर I go with other women to the nearby forest, फिर मैं गांव में अपने दूसरी वुमेन्स के साथ जंगल में जाती हूँ, वहाँ पर फायरवुड कलेक्ट करती हूँ। ठीक है, फिर मैं घर के लिए पानी भर के लेकर आती हूँ, फेच वाटर। तो इस तरह से घर में जो भी ग्रोसरीज चाहिए वो इकट्ठी करके घर में रखती हूँ। Our school going daughter, फिर वो बताती मेरी एक डॉटर है वो स्कूल के लिए जाती है तो वो उसको देखकर हमें बड़ी खुशी होती है। अब कहती वो अगर बीमार पड़ जाती है तो had to taken to the hospital in town, we had to sell our cow to pay back the money we borrowed. आप कहती है अगर ज़रूरत पड़ती तो हमें बोरो मनी को बोरो करना पड़ता है। ठीक है, अगर उसका बच्चा बीमार हो गया था तो भी उन्होंने मनी जो रामलिंगम से उधार ली थी। आगे बात करते हैं, तो इस तरह से क्या पता चलता है कि जो तुलसी है तो वो क्या है, जो विलेज की सबसे जो एक गरीब फैमिली है, जो तुलसी की फैमिली है विलेज की सबसे गरीब फैमिली है। और वो क्या है, अपना गुजारा करने के लिए क्या करती है, जंगल से फायरवुड कलेक्ट करती है, पानी भर के लेती है, लेकर आती है। उसने घर में कैटल्स भी रखे हुए हैं, वो कैटल को भी चारा डालते हैं। तो बहुत मेहनत करते हैं वो लोग। आगे हम बात करते हैं, आगे एक और स्टोरी है सेकार की। जो सेकर है वो क्या है, वो have carry his this paddy to our house. My family has just finished harvesting our field. We don't own much land, only 2 acres. अब जो सेकर है उसकी 2 एकड़ लैंड है। कितनी लैंड है उसकी? 2 एकड़ लैंड है। अब रामलिंगम के बारे में आपने देखा कि वो उसकी कितनी 20 एकड़ लैंड थी। अब जो सेकार है उसकी कितनी है, 2 एकड़ लैंड है। ठीक है, we manage to do all the work in our own. कहता वो सारा काम घर की फैमिली ही सारा काम मिलके करती है। तो इसके बारे में हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है।